हेलो डियर, आज का स्टूडेंट क्वेरी सेक्शन में हमसे क्वेश्चन पूछा है Suresh Verma from Vidisha MP. Question क्या है? The involuntary blocking of unpleasant feeling and experiences from one's awareness is known as. Question क्या कहता है, समझिए ध्यान से। इनवॉलेंट्री ब्लॉकिंग, ब्लॉक होना किसका? कोई भी फीलिंग या इमोशंस का, अनप्लीजेंट फीलिंग्स या एक्सपीरियंसेस। आपके साथ कोई भी घटना हुई है या कोई भी ऐसी भावनाएं हैं, ऐसे इमोशंस हैं जो कि पेनफुल है, उन इमोशंस का इनवॉलेंट्री ब्लॉक होना मतलब आपकी इच्छा से ब्लॉक नहीं हो रहे, उनको हमारा ईगो ऑटोमेटिकली ब्लॉक कर रहा है। ठीक है, किसमें आने से ब्लॉक कर रहा है? वंस अवेयरनेस, हमारे अवेयरनेस में आने से ब्लॉक कर रहा है, मतलब हमारे कॉन्शियस माइंड में आने से ब्लॉक कर रहा है। तो ये घटना क्या कहलाती है? आपके ऑप्शन है displacement, repression, regression and suppression. देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है आपके डिफेंस मैकेनिज्म का क्वेश्चन। ठीक है, अब डिफेंस मैकेनिज्म में आ, क्या होता है, जो आपके क्वेश्चन दिया गया है वो डिफेंस मैकेनिज्म किसको इंडिकेट करता है? आपके Repression को इंडिकेट करता है। किसको इंडिकेट करता है? Repression को इंडिकेट करता है। Repression क्या करता है कि देखिए जो पेनफुल मेमोरीज होती है, पेनफुल मेमोरीज होती है वो आपके कहाँ हो सकती है? आपके अनकॉन्शियस माइंड में या सबकॉन्शियस माइंड में। अनकॉन्शियस या सबकॉन्शियस माइंड में आपके पेनफुल मेमोरीज हो सकती हैं। इन मेमोरीज को कॉन्शियस माइंड में आने से रोकना वो कहलाता है आपके Repression. तो ये आपकी डिफेंस मैकेनिज्म का क्वेश्चन है। Displacement में क्या होता है, जब हम अपने इमोशंस किसी दूसरे व्यक्ति पर ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, तो Displacement में क्या होता है, अपने इमोशंस को दूसरों पर ट्रांसफर करना, ट्रांसफर द इमोशन, ठीक है, दूसरे व्यक्ति पर ट्रांसफर करना। उसके बाद जो आपका ऑप्शन है Regression एंड Suppression. Regression का मतलब क्या होता है? लेस मैच्योर बिहेवियर शो करना, आपकी एज के अकॉर्डिंग ना हो ऐसा बिहेवियर शो करना, वो कहलाता है Regression. एंड Suppression क्या कहलाता है? देखिए अभी हमने जो Regression की बात की थी, सॉरी Repression की जो हमने बात की थी, तो ये जो डेफिनेशन इंडिकेट करती है वो इंडिकेट करती है Repression को। इसके जस्ट अपोजिट होता है Suppression. अगर ये जब वाली घटना अगर कैसी हो, वॉलंटरी हो, voluntary blocking of unpleasant feelings and experiences from one's awareness, मतलब हम जानबूझ करके पेनफुल इंफॉर्मेशन को भूल रहे हैं, तो वो कहलाएगा आपके क्या, Suppression. तो Repression और Suppression एक दूसरे के अपोजिट डिफेंस मैकेनिज्म है। ठीक है, दोनों की जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो सेम है, पेनफुल इंफॉर्मेशन को कॉन्शियस माइंड में आने से रोकना, लेकिन Repression जो होता है वो इनवॉलेंट्री होता है। हमारा जो अनकॉन्शियस माइंड होता है या हमारा ईगो जो होता है वो ये घटना को अंजाम देता है, उस, वो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। Suppression में हम जानबूझ करके भूलना चाहते हैं, उन पेनफुल इंफॉर्मेशन को हम जानबूझ करके भूलना चाहते हैं। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आपके डिफेंस मैकेनिज्म से रिलेटेड है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है सुरेश द्वारा। ठीक है, तो ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए आप हमें अपनी क्वेरी भेजते रहिए। ऐसे ही क्वेश्चंस को समझने के लिए, डिफिकल्ट क्वेश्चंस को जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, ठीक है। और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, Vinayak nursing academy ऐप। पूरे इंडिया में हम सबसे कम कीमत में कोचिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो महंगा का मतलब अच्छा नहीं होता और सस्ते का मतलब ख़राब नहीं होता। कीमत कम रखने का हमारा एम है कि जो स्टूडेंट कोचिंग की हैवी फीस नहीं दे पाते उनके लिए हम ये प्लान लेकर के आए हैं। तो आप हमारा ऑल इन वन प्लान एक साल के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं only one four double nine rupees में, ठीक है। इसके अलावा आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.